हेलो दोस्तों, ये है चार्जर स्मार्टफोन का, मोटोरोला कंपनी का स्मार्टफोन का चार्जर। चलिए इसका थोड़ा ड्रॉप टेस्ट कर लेते हैं हम। पहला अटेम्प्ट ये रहा और दूसरा अटेम्प्ट पे कुछ भी नहीं हुआ। भाई अभी के वर्तमान में ये चार्जर ख़राब हो चुका है, तो इसको हम सीधा ही काटने वाले हैं क्योंकि हमें इसको खोलना नहीं आता, तो इसको काटेंगे। तो हमारा जुगाड़ लग चुका है, अभी इसको हम काटने वाले हैं। तो चलिए ब्लेड की मदद से इसको काट लेते हैं और देखते हैं भाई इसका अंदर क्या है, कितने सारे equipment है, क्या चेंजेस हुआ है, पहले का ज़माने का चार्जर कैसे हुआ करते थे और आज कितना बदल गया है। तो गाइस फाइनली हमारा काम बन चुका है, ये कट चुका है, इसका अंदर का राज अभी बाहर निकल जाएगा, थोड़ा ही इंतज़ार करो, इसको निकाल लेते हैं और भाई देखते हैं भाई क्या हो गया है। तो गाइस ये देख सकते हो ये बाहर निकल चुका है इसका मेन पार्ट्स। ये एक स्क्वायर का बोर्ड है, मतलब ये चारों तरफ से स्क्वायर बन चुका है और स्क्वायर परफेक्ट स्क्वायर। हाँ इसके अंदर बहुत कुछ देखने को मिला गाइस। एडजस्टमेंट देख के मेरा होश खो गया भाई, इतना छोटा-छोटा जगह पे कितने चीज़ें लगा हुआ है, छोटा-छोटा रजिस्टर हैं, कैपेसिटर हैं, ट्रांसफार्मर है, भाई साहब जहर। और भाई वायर के तो कोई सीन ही नहीं है, यहाँ पे सिर्फ सोल्डरिंग किया गया है भाई। छोटे-छोटे इक्विपमेंट्स बहुत ही बारीकी से एडजस्टमेंट किया गया है भाई साहब, खतरनाक। भाई ये कैपेसिटर 105 डिग्री सेल्सियस तक भी झेल सकता है भाई साहब। 100 डिग्री मतलब पानी उबलता है, पता है आपको। और यहाँ पे देख सकते हो 105, मतलब समझ ही सकते हो कितना स्ट्रॉन्गेस्ट चीज़ है। गर्म होने पर भी कुछ भी नहीं होता और इतना छोटे-छोटे जगह पे equipment लगाए गए हैं, फिर भी ये शॉर्ट सर्किट नहीं होता क्योंकि इसमें लगाया गया है कुछ चीज़ें वाइट वाइट कलर का रबर जैसा चीज़। वैसे आप लोगों को बता दूं गाइस, आप लोग ऐसा ट्राई मत करना घर पे, किसी का चार्जर के साथ ऐसा खिलवाड़ मत।